कई बार यंग पेशेंट के गर्दन में इतनी ज़ोर से दर्द होता है कि वो नेक के मूवमेंट कर ही नहीं पाते हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि इसका कैसे इलाज किया जाए और कैसे इसे ठीक किया जाए। स्पेशली जब आजकल के युग में कंप्यूटर का और मोबाइल का यूज़ इतना ज़्यादा बढ़ गया है और लोग छः छः आठ आठ घंटे कुछ तो जॉब की वजह से कि आईटी सेक्टर में या ऐसे सेक्टर में काम कर रहे हैं जहाँ कंप्यूटर का लंबे समय तक यूज़ होता है। आपके सामने एक मॉनिटर लगा होता है और आप और आप गर्दन झुकाए आठ आठ घंटे कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं, या बहुत से लोग पूरी पूरी मूवीज़, नेट सीरीज़ मोबाइल पर गर्दन झुका कर देखते रहते हैं। तो ऐसा करने से गर्दन जब झुका के हम काम करते हैं, कोई स्क्रीन देखते हैं, तो उससे नेक के ऊपर ऐसा प्रेशर पड़ता है जो कि नॉर्मल से कई गुना ज़्यादा होता है। ऐसा कि मानो आपके सर पे कोई पत्थर लगा हुआ हो, खिंचाव पैदा कर रहा हो। साथ ही साथ इसमें नेक के साथ साथ अपर बैक की मसल्स में भी खिंचाव आ जाता है और अगर वो मसल पहले से ही विटामिन डी की डेफिशिएंसी या दूसरे विटामिन की डेफिशिएंसी से वीक हैं, या वो पर्सन जो है इतना एक्सेसिव काम तो कर रहे हैं पर वो एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं नेक की मसल को स्ट्रेंथन अप करने के लिए, तो उससे क्या होता है कि जो हेड जब आगे की तरफ झुक जाता है, जो कि अनफेवरेबल पोजीशन होती है नेक की, तो सर्वाइकल स्पाइन के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है। तो वो शुरुआती दौर में सर्वाइकल स्पेज़म की फॉर्म में आता है, जिसमें गर्दन की मांसपेशियों में, अपर बैक की मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है। ये मांसपेशियाँ होती हैं scalene muscles side of neck में, सब ऑसिपिटल मसल्स जो कि लोअर साइड ऑफ हेड में और टॉप ऑफ नेक में होती हैं। तो जो आसपास की मसल्स में खिंचाव आ जाता है, जिससे वो पर्सन ज़रा भी अगर अपने नेक के मूवमेंट को ऊपर नीचे या साइड वाइज भी करते हैं तो पेन होता है, चक्कर भी आने लगते हैं, कई बार हाथों में सर्वाइकल का पेन जाने लगता है टिंगलिंग और नंबनेस के साथ। तो ऐसी स्टेज के लिए जो एक्सरसाइज होती है उसको हम आइसोमेट्रिक नेक एक्सरसाइज बोलते हैं। इसके छः टाइप्स होते हैं। सबसे पहले आप अपना हाथ चिन के नीचे रखेंगे, चिन से आप नीचे की तरफ प्रेस करेंगे और हाथ जो रखा हुआ है उससे ऊपर की तरफ। इक्वल एंड अपोजिट फोर्स होगी। टेन सेकेंड के लिए आप उसे प्रेस करके रखेंगे। तो जब आप प्रेस करके रखते हैं मसल को तो मसल टाइट होती है, और जब आप धीरे से दस सेकंड बाद छोड़ते हैं तो उस मसल को रिलैक्सेशन मिलता है। तो सोचिए कि जो मसल उस पेन की वजह से टाइट हो गई थी, अब आपने उसको मैकेनिकली टाइट किया और रिलैक्स करके जब छोड़ दिया तो नेचुरल उसको मसल रिलैक्सेंट ड्रग वाला इफेक्ट मिल गया।
सिमिलरली आप अपने हेड के साइड में अपना हाथ रखिए और हेड से अपने हैंड को पुश करिए और हैंड से हेड को पुश करिए। नेक आपकी उस तरफ सैग नहीं करनी चाहिए, इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगेगी। फिर सिमिलरली दूसरे साइड से ऐसे ही प्रेशर डालिए। फिर अपने दोनों हाथों को हेड के पीछे ले जाइए और हाथों से आगे की तरफ पुश करिए और हेड को पीछे की तरफ पुश करिए, तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगेगी। फिर दोबारा नेक में कॉन्ट्रैक्शन आके रिलैक्सेशन मिलेगा। लास्ट में आप अपने हेड के आगे की तरफ अपना हैंड रखेंगे, हेड से आप आगे की तरफ पुश करेंगे और हैंड उस पुश को रोकेगा। तो इस तरीके से ये जो सारे के सारे सिक्स डायरेक्शन के पुशेज़ होते हैं, इनको हम isometric neck exercises बोलते हैं और ये रियली बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली देखा जाए तो इस कंडीशन का सबसे अच्छा ट्रीटमेंट यही है, दोबारा neck pain ना हो उसको रोकने का तरीका भी यही है। उसके साथ साथ जो आपका स्क्रीन टाइम है उसको अगर पॉसिबल हो तो कम करें, और अगर कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तो स्क्रीन आपके आई लेवल पे होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप झुक के उस स्क्रीन को देख रहे हो। मोबाइल देख रहे हो तो मोबाइल होल्डर से यूज़ करिए। एक मोबाइल होल्डर आता है, सौ दो सौ रुपये का मिल जाता है, उसको ऐसी ऊंचाई पर रख के देखिए ताकि आपकी गर्दन को झुकना ना पड़े। So for more such videos please like and subscribe orthodrdelhi.